नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav ने Lok Sabha से इस्तीफा दे दिया है और पार्टी के नेता आजम खान ने भी संसद सदस्यता से मंगलवार को अपना इस्तीफा दे दिया। बता दें कि वे आजमगढ़ से 2019 में Lok Sabha चुनाव जीतकर संसद पहुंचे थे। Akhilesh Yadav पहली बार यूपी विधानसभा चुनाव में करहल सीट से अपनी किस्मत को आजमा रहे थे। अब उन्होंने Lok Sabha सदस्यता से इस्तीफा देकर विधानसभा में विपक्ष की भूमिका निभाने का फैसला किया है और अब वे केवल विधायक और नेता विपक्ष के तौर पर कार्यभार संभालेंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए TNP NEWS के साथ बने रहिए। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर जाकर खबरों की ताजा अपडेट्स लेते रहें। शुक्रिया।